दोस्तों, आपका हार्दिक स्वागत है हमारे अपने चैनल STUDENT ADDA LIVE में। दोस्तों, आज की सबसे बड़ी अपडेट की खबर की जानकारी दे देता हूं, जो कि हमारे चैनल के माध्यम से सबसे पहले आपको मिल रही है ऑफिशियल अपडेट की, जिसमें कि आप भी देख पा रहे हैं RRB NTPC third phase exam date admit card 2021 यहाँ जारी होगा शेड्यूल, यहाँ डायरेक्ट लिंक देगा। आप देख पा रहे हैं जैसे दोस्तों आपको ये अपडेट आ रही है न्यूज़ चैनल के माध्यम से, ठीक है, जिसकी मैं आपको जानकारी, पूरी अपडेट्स की जानकारी मैं बता रहा हूँ। ठीक है दोस्तों, चलिए समय न गवाते हुए स्टार्ट करते हैं। चलिए दोस्तों, सबसे पहले दिया गया है RRB NTPC third phase exam date admit card 2021। अब तीसरे फेज के सभी एग्ज़ाम शेड्यूल इंतज़ार है जो इस सप्ताह जारी होने की उम्मीद है। बोर्ड ने पहले फेज की परीक्षाओं को खत्म होने के तीन दिन भीतर ही दूसरे फेज की एग्ज़ाम शुरू कर दिए हैं। ऐसे में यह उम्मीद है कि तीसरे फेज की एग्ज़ाम फरवरी के पहले सप्ताह में शुरू हो जाएगी। ठीक है, जैसे कि आप भी चेक पर चेक कर पा रहे हैं, ये आज तक डॉट इन की न्यूज़ से ये आप जानकारी मैं बता रहा हूँ। अपडेटेड जो हुई है दो बजकर छियालीस मिनट पे, जैसा कि आप भी चेक कर पा रहे हैं, रेलवे एनटीपीसी भर्ती के लिए आयोजित पहले चरण की ऑनलाइन परीक्षा दूसरे फेज के एग्जाम जारी हो चुके। इस फेज में लगभग 27 लाख उम्मीदवार शामिल होना है, जिसके लिए एग्जाम 16 जनवरी को शुरू हो गए हैं और 30 जनवरी तक जारी रहेगा। ठीक है, बोर्ड ने एक एग्जाम सेंटर की परीक्षा रद्द कर दी है जो अब तीसरे फेज में आयोजित होगी। इस संबंध में सूचना आधिकारिक वेबसाइट के माध्यम से मिला है। यानी एक फेज सेंटर की एग्ज़ाम रद्द कर दी गई और जिसकी एग्ज़ाम जो है थर्ड फेज में होगी। ठीक है, अब छात्रों को तीसरे फेज के एग्ज़ाम शेड्यूल का इंतज़ार है जो इसी सप्ताह जारी होने की उम्मीद है। बोर्ड पहले फेज की परीक्षाओं को खत्म होने के तीन दिन भीतर दूसरे फेज की एग्ज़ाम को शुरू कर दिया है। ऐसे में तीसरे फेज के एग्ज़ाम फरवरी के पहले सप्ताह में शुरू होंगे। दोस्तों, फरवरी के पहले सप्ताह में आपके तीसरे फेज के एग्ज़ाम स्टार्ट हो जाएंगे। इससे यह अनुमान लगा है फरवरी के पहले सप्ताह में होने जा रही परीक्षा के शेड्यूल 25 जनवरी से पहले आज जारी कर दी जाएगी। परीक्षा में तीन फेज के बाद भी जारी रहेगा। लगभग 1.3 करोड़ उम्मीदवारों की परीक्षा आयोजित की जानी है, जिसमें लगभग 50 लाख छात्रों का एडमिट कार्ड जारी हो चुका है। अब तीसरे फेज में 25 लाख और उम्मीदवार शामिल होंगे, जिनके एडमिट कार्ड परीक्षा के चार दिन पहले जारी होंगे। कोई भी जानकारी केवल आधिकारिक वेबसाइट पर की जाएगी। इसका एडमिट कार्ड का लिंक रीजनल वेबसाइट पर ही मिलेंगे। ठीक है दोस्तों, जो कि आप भी जान पा रहे हैं कि 30 तारीख तक 30 जनवरी तक जो है फर्स्ट स्टेज की एग्ज़ाम चलेगी। उसके कुछ दिन पहले यानी चार दिनों पहले 25 या 26 से थर्ड फेज की एग्ज़ाम की जो शेड्यूल है वो भी आपको जारी कर दिया जाएगा एवं लिंक भी आपको दे दिए जाएंगे, जिससे आप चेक कर पाएंगे कि आपको कब से एग्ज़ाम कहाँ जान सेंटर पर है, ये सारी जानकारी आपको चेक कर पाए। तो दोस्तों बताना चाहूँगा, अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब न किया है, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दें ताकि सबसे पहले ऑफिशियल अपडेट की जानकारी हमारे द्वारा मिल पाए और जो है आपको admit card की डाउनलोडिंग किस प्रकार से की जाएगी वो सारी जानकारी हमारे द्वारा जल्द से जल्द आपको मिल पाए। ठीक है दोस्तों, और इस वीडियो को के बारे के बारे में और कोई भी जानकारी चाहिए या एनटीपीसी के संबंधित कोई भी किसी भी प्रकार की जानकारी चाहिए तो हमें कमेंट के माध्यम से ज़रूर बता देंगे, तो मैं आपको कमेंट में रिप्लाई कर दूंगा। एवं जो है इसके लिए इस वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें दोस्तों। धन्यवाद दोस्तों, धन्यवाद।